सूर्योदय हो चुका था और यह सूर्योदय महासिवरात्री का था और यह सूर्योदय लाश्ट कुम्मेले का था और कुछ ही देर बाद इस तरह से भक्तों का हुजूम उमड़ा मागंगा के तट के किनारे और आप इस वक्त देख सकते हैं अपने टेलिवीजन या मुबाइ सक्रीन पर कि किस طरह से भक्तों का हुजूम उमड़ चुका है मा गंगा के दरशन के लिए और इस्नान के लिए आप देख रहे होंगे कि किस तरह से विसाल भीढ इकठा है इस वक्त महा सिवरात्री का इसनान करने के लिए तटके किनारे और जो समस्त साधुजन है वह किस तरह से इसनान के लिए सिंगार के लिए वहाँ पर इखठा हुए हैं आप देख सकते हैं और यह लाश्ट कुम्मेला है लाश्ट इसनान है कुम्मेले का इस वज़ा से नहीं आने वाला है यह कुम्म दुबारा कुम्म आएगा लेकिन जल्दी नहीं आएगा इस वज़ा से लोग आज के दिन इसनान के लिए इकठा हुए हैं स्रद्धा भाव के साथ इकठा हुए हैं और बहुत ही कोमल दिल के साथ कोमल मन के साथ इकठा हुए हैं मा गंगा के तटके किनारे और आप देख रहे होंगे कि इस तरह से सासन विवस्था भी बहुत टाइट कर दिया गया है क्योंकि आज लाश्ट इसनान है लाश्ट कुम्ब मेला है इसके बाद फिर से कुम्ब मेला आएगा तीन चार साल के बाद और फिर आएगा तो फिर इसी तरह से इकठा है मागंगा के दर्शन के लिए इसी तरह के खबरों के लिए तुरंद चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आप अब्डेट पाते रहें